हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9 का Chapter 8, जिसका नाम है Trigonometry. इसका एक Practice Set, Practice Set 8.1 मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जल्दी से जाके देख लीजिए ताकि आपको Trigonometry के बेसिक्स क्लियर हो जाए और आपको Trigonometry से डर लगना बंद हो जाए। ठीक है, 8.2 में हम वही कॉन्सेप्ट यूज करके फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अब फर्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है यहाँ पे, in the following table a ratio is given in each column. आप देखो एक column में एक ratio दिया हुआ है हर एक column में। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर 1 है, 2 है, अलग अलग क्वेश्चन है। Find the remaining two ratios in the column and complete the table. मतलब अगर मैं फर्स्ट क्वेश्चन ये लेता हूं तो इसमें मुझे रिमेनिंग टू ratios फाइंड करने हैं, ये दो, एक दिया हुआ है ये और ये फाइंड करना है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन में क्या है देखो, एक दिया हुआ है ये और ये फाइंड करना है। ऐसे ही आप पूरा table कंप्लीट करेंगे। इसमें हम वही कॉन्सेप्ट यूज करेंगे जो हमने Practice Set 8.1 में सीखा था। याद है, ratios याद करने के लिए मैंने आपको एक वर्ड दिया था, क्या वर्ड था कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताओ मुझे। वो मैजिक वर्ड था SOHCAHTOA. SOHCAHTOA से क्या होता था याद है ना, साइन का होता है ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, कॉस का होता है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज, टैन का होता है ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। यही मैजिक वर्ड यूज करके हम ये पूरा table कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, cos theta equal to 35 upon 37। ये यूज करके मुझे ये और ये निकालना है, तो मैंने लिख दिया cos theta equal to 35 upon 37। अभी एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लेते हैं जिसमें हम लोग ये थीटा एंगल ले लेंगे। तो ये राइट एंगल ट्रायंगल ले लिया मैंने ए बी सी, ठीक है, उसमें देखो ये 90 डिग्री है इसलिए उसके सामने वाला हाइपोटेन्यूज और ये वाला एंगल मैंने ले लिया थीटा। ठीक है, ये वाला थीटा, थीटा आपको पता है ना एक एंगल का नाम है, आप उसको एंगल सी भी बोल सकते हैं, लेकिन थीटा लिख देंगे तो क्लियरली इंडिकेट हो जाता है कि कौन सा एंगल है। ओके, तो अब मैंने थीटा ये लिया, तो थीटा के लिए ऑपोजिट कौन हुआ, ये सामने वाला, तो ये ओ लिख लिया ऑपोजिट, और थीटा के बाजू वाला साइड कौन सा हुआ, ये वाला, देखो उसको टच कर रहा है, उसको लिख लिया एडजेसेंट, और 90 डिग्री के सामने वाला तो हमेशा हाइपोटेन्यूज होता है। तो अगर कॉस थीटा यहाँ पे नहीं दिया होता 35/37, तो हम लोग कॉस थीटा खुद से कैसे लिखते, हम लोग लिखते now cos theta is equal to, क्या था कॉस थीटा का फॉर्मूला, मैजिक वर्ड याद करो, SOHCAHTOA कॉस, तो ये सी एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो मैंने यहाँ पे लिख लिया एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज। अब ये थीटा के लिए एडजेसेंट क्या है, ये वाला बीसी एंड हाइपोटेन्यूज है एसी, लिख दो यहाँ पे बीसी अपॉन एसी। बच्चों अपना एम क्या है मत भूलना, हमारा एम है साइन थीटा फाइंड करना, टैन थीटा फाइंड करना। अभी देखो ये sine theta tan theta find करने के लिए मुझे ये साइड्स का वैल्यू चाहिए ना, तो ये मैं फाइंड आउट कर सकता हूँ। ठीक है, अब cos theta is adjacent upon hypotenuse is equal to BC upon AC, but cos theta का वैल्यू क्या है 35/37, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ 35/37।
मैंने यहाँ पे लिख दिया thirty five upon thirty seven. तो बच्चों ये जो ratio है BC अपॉन AC, इसका ratio है 35 अपॉन 37। अब एट्थ स्टैंडर्ड में या सेवन स्टैंडर्ड में हमने ratio एंड प्रोपोर्शन पढ़ा था, तो उसमें हम लोगों ने एक कॉन्सेप्ट सीखा था, वो रिवाइज करते हैं, ठीक है। Let's say मैं आपको एक ratio देता हूँ, Virat upon Rohit is equal to two upon five. तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या, Virat equal to two, Rohit equal to five? नहीं, ऐसा नहीं लिख सकता। ये ratio जब ऐसा होता है इसका मतलब ये नहीं होता कि Virat is equal to two, Rohit equal to five. इसका मतलब है विराट और रोहित का जो भी स्कोर है उसका ratio लिया तो मुझे आंसर टू अपॉन फाइव मिलता है। सपोज मैं लेता हूं विराट ने स्कोर किए एट रन्स एंड रोहित ने स्कोर किए ट्वेंटी रन्स, ठीक है। दोनों का ratio लो, क्या मिलता है, Virat upon Rohit is equal to eight upon twenty. Cut करो इसको, फोर टू ज़ार एट, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी। क्या आया ratio देखो, two upon five, Virat upon Rohit two upon five आया। बट विराट इक्वल टू टू है क्या? देखो नहीं, विराट ने तो एट रन स्कोर किए थे, रोहित ने कितने स्कोर किए? रोहित ने ट्वेंटी रन स्कोर किए। आया समझ में? तो जब मैं लिखूंगा Virat upon Rohit equal to two upon five, इसका मतलब ये नहीं कि Virat equal to two and Rohit equal to five, उनका ratio is equal to two upon five. तो अगर मुझे इक्वल टू के टर्म्स में लिखना है तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ, therefore Virat equal to Rohit equal to, अब देखो यहाँ पे विराट के सामने टू है ना, तो यहाँ पे भी हम टू लिखेंगे, फिर रोहित के सामने फाइव है तो यहाँ पे भी हम लोग फाइव लिखेंगे, लेकिन साथ में हम लोग एक कांस्टेंट डाल देंगे के, ठीक है। अब मैं इक्वल टू लिख सकता हूँ। आप अगर देखो के का वैल्यू फोर लेके देखेंगे ना तो क्या मिलता है, देखो के फोर है तो टू फोर जार क्या आ जाएगा, एट। देखो विराट के एट रन है, और यहाँ पे फोर लेके देखो फाइव फोर जार ट्वेंटी, देखो रोहित के ट्वेंटी रन है। तो अगर ratio दिया है तो मैं इक्वल टू फॉर्म में कब लिख सकता हूं, अगर मैं एक कांस्टेंट ले लेता हूं के। तो वैसे ही BC अपॉन AC, देखो विराट और रोहित के जगह पे BC अपॉन AC दिया है, BC के जगह पे थर्टी फाइव है, AC के लिए थर्टी सेवन है, तो मैं BC equal to thirty five लिख सकता हूं क्या? नहीं, but BC equal to thirty five K लिख सकता हूं, जैसे यहाँ पे लिखा। समझ में आया? तो BC equal to thirty five K, AC equal to thirty seven K, ऐसा लिख सकते हैं। लिखते हैं, ऐसे आ जाएगा। BC के इधर थर्टी फाइव है इसलिए BC equal to thirty five K, AC के सामने थर्टी सेवन है इसलिए AC equal to thirty seven K। तो अब मुझे BC पता है, BC is nothing but thirty five K and AC, ये अपना AC है वो कितना है थर्टी सेवन के, तो AC के यहाँ पे लिख दिया थर्टी सेवन के। अब मैं पाइथागोरस थ्योरम लगा सकता हूँ ना, मुझे ये एक साइड पता है AC, दूसरी साइड पता है BC, ये एक ही साइड मिसिंग है, तो पाइथागोरस थ्योरम लगा के मैं ये साइड निकाल सकता हूँ। ओके, तो यहाँ पे लिख दिया in triangle A B C, A C square is A B square plus B C square, A C square hypotenuse square is A B square plus B C square. Pythagoras theorem, value substitute करो। ए सी कितना है 37 के, तो यहाँ पे लिख दिया देयरफॉर 37 के पूरे का स्क्वायर, क्योंकि ए सी का पूरा स्क्वायर, तो ए सी के इधर 37 के आ गया। अब ए बी तो मुझे पता नहीं है, तो ए बी को ऐसे ही रहने दो, equal to A B square plus B C कितना है 35 के, 35 के स्क्वायर। ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं। मुझे ए बी स्क्वायर का वैल्यू चाहिए, तो ये 35 के स्क्वायर को यहाँ पे भेज दूँ, ठीक है, तो क्या मिलेगा मुझे, ये आ जाएगा 37 के स्क्वायर, ये 35 के द होल स्क्वायर वहां जाएगा इक्वल टू के उस तरफ, तो पेनल्टी देना पड़ेगा, इधर प्लस है, वहां जाके क्या बन जाएगा माइनस ए बी स्क्वायर। अब ये कौन से फॉर्म का लग रहा है देखो, this is A square minus B square. याद है आपको फॉर्मूला, मैजिक फॉर्मूला जो हमने पढ़ा था, A square minus B square का वैल्यू क्या आता है, A square minus B square is A plus B A minus B. ये फॉर्मूला किया था ना हमने, याद है आपको। तो ये पूरे को मैं क्या लिख सकता हूँ, A square minus B square को लिख सकता हूँ A plus B A minus B. A के जगह पे क्या था देखो 37 के, बी के जगह पे 35 के, तो इसको मैंने क्या लिख दिया, इसको लिख दिया A plus B into A minus B. Right side में कोई चेंज आया क्या, सिर्फ इसको हमने ये लिख दिया, राइट साइड में तो ए बी स्क्वायर ही है, तो उसको ए बी स्क्वायर ही रहने दिया। तो ये क्या आ जाएगा 37 प्लस 35 के, इसका वैल्यू है 72 के, एंड 37 के माइनस 35 के, इसका वैल्यू है 2, तो मुझे यहाँ पे मिला 72 के multiplied by 2 के equal to A B square. अब ये 72 को 2 से मल्टीप्लाई करो तो आपको मिलेगा 144 एंड के को के से मल्टीप्लाई करो, के को के से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा K square equal to A B square, correct. अब मुझे फाइंड आउट करना है वैल्यू ए बी स्क्वायर का, तो अगर राइट साइड के वैल्यू को मैं स्क्वायर के टर्म्स में लिख दूं तो मेरा काम हो जाएगा। 144 किसका स्क्वायर है, 12 का ना, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं therefore 12 square K square equal to A B square. Next step में ये दोनों का स्क्वायर है ना, तो मैं इन दोनों को एक साथ लिख सकता हूं ऐसे 12 के, फिर ब्रैकेट में ये स्क्वायर जो दोनों का था अलग से ऊपर डाल दिया तो भी चलेगा ना, क्योंकि दोनों को स्क्वायर मिलेगा जब ये ब्रैकेट खुलेगा तो। This is equal to A B square. अब अच्छे से देखो, ए बी के जगह पे ये है, ऊपर स्क्वायर स्क्वायर अलग से, तो मैं बोल सकता हूँ A B equal to twelve K, yes, तो मैं बोल सकता हूँ therefore twelve K is equal to A B.
तो हमने डायग्राम में ए बी की जगह पे क्या लिख लिया, ट्वेल्व के। तो मेरे पास ए बी है, मेरे पास बी सी भी है, देखो थर्टी फाइव के, एंड ए सी क्या है, थर्टी सेवन के। ठीक है, हमारे पास सारे वैल्यूज हैं, हमको क्या निकालना है, साइन थीटा। साइन थीटा का वैल्यू क्या होता है, शॉर्टकट लिखो, सो का तोआ। सो में देखो sine is equal to opposite upon hypotenuse, इसलिए साइन थीटा आ गया opposite side of theta upon hypotenuse. अब थीटा के ऑपोजिट कौन है, ए बी, एंड हाइपोटेन्यूज कौन है, ए सी। तो यहाँ पे लिख दो, तो यहाँ पे आ गया ए बी अपॉन ए सी। अब ए बी का मेजरमेंट क्या है, देखो ए बी अब भी हमने निकाला ट्वेल्व के एंड ए सी का क्या है, थर्टी सेवन के। तो ए बी की जगह पे डाल दो ट्वेल्व के एंड ए सी की जगह पे थर्टी सेवन के। अब क्या कैंसिल होगा, के एंड के कैंसिल आ जाएगा, क्या बचा ट्वेल्व अपॉन थर्टी सेवन। तो साइन थीटा का वैल्यू आ गया ट्वेल्व अपॉन थर्टी सेवन। तो ये हो गया हमारा साइन थीटा। ये पूछा था देखो यहाँ पे साइन थीटा। अब बचा है टैन थीटा। टैन थीटा भी हम लोग यही वाले ट्रायंगल में से निकालेंगे। कमेंट सेक्शन में मुझे जल्दी से बताओ अगर आपको खुद से आता है तो। तो टैन थीटा क्या होता है, यहाँ पे देखो सो का तो में tan theta is opposite upon adjacent, तो ये वाले ट्रायंगल में tan theta opposite upon adjacent आएगा, A B upon B C. तो लिख दो जल्दी से। तो ये आ गया tan theta, opposite side of theta and adjacent side of theta, opposite side A B, adjacent side B C. देखो थीटा के ऑपोजिट और ये बाजू वाला, तो A B upon B C आ गया। ए बी का वैल्यू है ट्वेल्व के, बी सी का वैल्यू है थर्टी फाइव के। सब्सटीट्यूट करो, क्या मिलेगा मुझे, ट्वेल्व के अपॉन थर्टी फाइव के। फिर से के के कट होगा, के और के कट, क्या बचा ट्वेल्व अपॉन थर्टी फाइव। तो टैन थीटा का वैल्यू आ गया हम लोगों को, टैन थीटा आ गया ट्वेल्व अपॉन थर्टी फाइव। तो हम लोगों ने साइन थीटा भी निकाल लिया एंड टैन थीटा भी निकाल लिया। तो फर्स्ट क्वेश्चन के लिए table कंप्लीट। एक बार पूरा सोल्यूशन अच्छे से देख लो। क्या किया हमने, पहले तो कॉस थीटा दिया था एक क्वेश्चन में, हमने थर्टी फाइव अपॉन थर्टी सेवन लिया और एक ट्रायंगल बना लिया जिसमें हमने थीटा ले लिया। ठीक है, फिर कॉस थीटा का हम लोगों को ट्रिक पता है, सो का तोआ। सो का तोआ से हमको पता है कि cos theta is adjacent upon hypotenuse, इसमें एडजेसेंट बीसी है और हाइपोटेन्यूज एसी है, वो यूज करके हमने बीसी अपॉन एसी का वैल्यू निकाल लिया। फिर ratio एंड प्रोपोर्शन का कॉन्सेप्ट यूज करके बीसी के सामने थर्टी फाइव है तो मैं लिख सकता हूँ बीसी इक्वल टू थर्टी फाइव के एंड एसी के सामने थर्टी सेवन है, इसलिए मैंने एसी इक्वल टू थर्टी सेवन के लिया। दो साइड्स आ गई मेरे पास। फिर मैंने ये वाले ट्रायंगल में पाइथागोरस लगाया पूरा और निकाला ए बी का वैल्यू ट्वेल्व के। अब मेरे पास तीनों वैल्यू आ गया। जब मेरे पास तीनों वैल्यू आ गया तो जो क्वेश्चन पूछा है ना कि फाइंड द ratios, मैं कोई भी Trigonometric Ratio निकाल सकता हूँ। मेरे पास सिर्फ कॉस थीटा था, लेकिन मैंने ratio and proportion and Pythagoras use करके दूसरा वाला साइड भी निकाल लिया जो नहीं दिया था। फिर तीनों साइड आ गए तो मैं sine theta and tan theta तो इजीली कैलकुलेट कर सकता हूँ। आ गया समझ में? वीडियो पॉज करके एक बार अच्छे से देख लो।
नेक्स्ट करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन क्या दिया है, साइन थीटा के जगह पे दिया है इलेवन अपॉन सिक्सटी वन और हम लोगों को कॉस थीटा और टैन थीटा निकालना है। ठीक है, तो मैंने फिर से एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लिया पी क्यू आर और उसमें ये वाला एंगल ले लिया थीटा, ये ऑपोजिट है इसलिए उसके सामने लिख दिया ओ, ये उसके बाजू वाला नेबर है, पड़ोसी है इसलिए एडजेसेंट, और ये हाइपोटेन्यूज तो 90 डिग्री के सामने वाला फिक्स है। साइन थीटा का वैल्यू हमको SOHCAHTOA से पता है, SOHCAHTOA में साइन का क्या आता है, ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो साइन थीटा के बाजू में मैं लिख दूंगा opposite upon hypotenuse. Opposite upon hypotenuse आ गया। ऑपोजिट में क्या है साइड पी क्यू, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया पी क्यू अपॉन, और हाइपोटेन्यूज क्या है पी आर, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया पी आर। लेकिन ये साइन थीटा का वैल्यू है ना, क्वेश्चन में दिया है कि साइन थीटा का वैल्यू इलेवन अपॉन सिक्सटी वन है, तो मैं यहाँ पे इक्वल टू डाल के इलेवन अपॉन सिक्सटी वन लिख सकता हूँ ना, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया इक्वल टू इलेवन अपॉन सिक्सटी वन। अब ratio एंड प्रोपोर्शन यूज करते हैं, पी क्यू के सामने इलेवन, पी आर के सामने सिक्सटी वन, तो मैं क्या बोल सकता हूँ, therefore P Q is equal to eleven K and P R is equal to sixty one K. ठीक है, जो भी सामने है उसके साथ एक के लिख लिया। फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि ऐसे क्यों आता है। ओके, अब नेक्स्ट इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, सेम स्टेप्स है, कोई डिफरेंस नहीं है इसमें। हर बार इसमें कुछ नौ क्वेश्चंस दिए, नाइन के नाइन क्वेश्चंस में हमें यही करना है। सिर्फ डिफरेंस कहाँ पे आएगा, ये बीच में जो पाइथागोरस का कैलकुलेशन है ना वो थोड़ा लंबा होते जाता है, ट्रिकी होता है। ठीक है, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है। चलो इसमें पाइथागोरस लगाते हैं। ये Pythagoras in triangle P Q R, hypotenuse square is equal to P Q square plus Q R square. Value substitute करो, पी क्यू का वैल्यू है इलेवन के, पी आर का वैल्यू है सिक्सटी वन के, तो यहाँ पे लिख दिया sixty one K the whole square is equal to P Q है eleven K the whole square plus Q R square. मुझे क्यू आर स्क्वायर का वैल्यू चाहिए तो ये eleven K the whole square को उधर शिफ्ट कर दो, तो क्या मिलेगा, therefore sixty one K the whole square minus eleven K the whole square, क्या बचा राइट साइड में सिर्फ क्यू आर स्क्वायर। ये उधर जाके माइनस हो जाएगा ना, इक्वल टू को क्रॉस किया तो पेनल्टी देना पड़ता है। अब इसको हम लोग ने कैसे सॉल्व किया याद है, A square minus B square, A square minus B square का वैल्यू क्या होता है, A plus B into A minus B equal to Q R square. आपको चाहिए तो आप रीजन लिख सकते हो, लेकिन रीजन लिखने की जरूरत नहीं है इसमें, लिख दो रीजन। तो यहाँ पे लिख दिया A square minus B square equal to A plus B into A minus B. ठीक है, ये वाले पूरे को हमने इसमें कन्वर्ट कर दिया। अब 61 प्लस 11 हो जाएगा 72, तो मुझे मिलेगा therefore 72 K into 61 K minus 11 K हो जाएगा 50, तो 50 K is equal to Q R square. अभी आपको इसको सॉल्व करना है, 72 into fifty is equal to Q R square. ये दोनों को मल्टीप्लाई करके आपको आएगा 72 इंटू फिफ्टी हो जाएगा 3600 और k इंटू के हो जाएगा के स्क्वायर। देखो के के है ना यहाँ पे, भूलना मत।
is equal to Q R square. अब देखो 6 का स्क्वायर 36 होता है, तो दो एक्स्ट्रा जीरो है ना, तो मैं क्या बोल सकता हूँ इसको ऐसे बोल सकता हूँ, देयरफॉर 60 स्क्वायर, के स्क्वायर को ऐसे रहने दिया, is equal to Q R square, क्योंकि 60 का स्क्वायर क्या आएगा, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, फिर दो बार जीरो आएगा क्योंकि जीरो का भी स्क्वायर हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे 60 स्क्वायर और के स्क्वायर को एक साथ लिख सकते हैं नेक्स्ट स्टेप में। इसको मैं लिख सकता हूँ 60 के फिर पूरे का स्क्वायर, क्योंकि देखो दोनों का स्क्वायर है ऊपर, तो दोनों को एक साथ लिख के अलग एक ऊपर स्क्वायर दे सकता हूँ ना ब्रैकेट को, is equal to Q R square. अब कंपेयर करो, ये देखो ऊपर स्क्वायर स्क्वायर और क्यू आर के जगह पे 60 के आ रहा है, तो क्यू आर का वैल्यू क्या आ गया 60 के, तो मैं लिख सकता हूँ therefore 60 K is equal to Q R. आपको चाहिए तो एक और स्टेप लिख दो, Q R equal to sixty K, तो Q R equal to sixty K आ गया, ठीक है। तो अब डायग्राम में Q R equal to sixty K label कर दो। तो अब हम लोग ने लेबल कर दिया Q R equal to sixty K, ऊपर ऑलरेडी निकाल दिया था कि पी क्यू इलेवन के है एंड पी आर हमारा सिक्सटी वन के है। हम लोगों को साइन थीटा दिया था, अब क्या पूछा है cos theta and tan theta. SOHCAHTOA में देखो cos theta is adjacent upon hypotenuse and tan theta is opposite upon adjacent. जल्दी से निकालो, तो यहाँ पे दोनों लिख दिया, cos theta is adjacent upon hypotenuse and tan theta क्या है देखो ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, तोआ, ठीक है। अब देखो कॉस थीटा के लिए एडजेसेंट एंड हाइपोटेन्यूज क्या है, थीटा के लिए एडजेसेंट ये रहा क्या है क्यू आर, तो यहाँ पे लिख दिया क्यू आर अपॉन उसके लिए हाइपोटेन्यूज क्या है पी आर, तो यहाँ पे लिख दिया पी आर। क्यू आर का वैल्यू क्या है सिक्सटी के एंड पी आर का वैल्यू है सिक्सटी वन के, तो ये आ जाएगा equal to sixty K upon sixty one K, K K cut हो जाएगा, क्या बचेगा सिक्सटी अपॉन सिक्सटी वन। तो ये आ गया मुझे किसका वैल्यू कॉस थीटा का। वैसे ही टैन थीटा का क्या लिखेंगे, tan theta is opposite upon adjacent, opposite कितना है पी क्यू एंड एडजेसेंट है क्यू आर, तो यहाँ पे लिख देंगे P Q upon Q R is equal to P Q का वैल्यू है इलेवन के एंड क्यू आर का वैल्यू क्या है देखो सिक्सटी के। फिर से के के कट, क्या बचा आपके पास बचा इलेवन अपॉन सिक्सटी। तो मेरे पास कॉस थीटा का वैल्यू भी आ गया, टैन थीटा का वैल्यू भी आ गया, ठीक है, वही पूछा था ना कॉस थीटा टैन थीटा। तो ये आ गया पूरा सोल्यूशन, सेम प्रीवियस क्वेश्चन जैसा ही किया है, एक बार पूरा सोल्यूशन देख लो वीडियो पॉज करके। नेक्स्ट करते हैं। तो बच्चों हमने फर्स्ट और सेकंड सॉल्व कर लिया, अब ये थर्ड वाला सॉल्व करेंगे, ठीक है। अभी हम थोड़ा फास्ट करेंगे क्योंकि आपको टेक्निक समझ गया कैसे करना है, ओके। फिर हम लोग ये स्क्वायर रूट वाला समय ना उसमें थोड़ा टाइम लगाएंगे, बिकॉज स्क्वायर रूट के कैलकुलेशंस जनरली लोगों को थोड़े डिफिकल्ट लगते हैं, क्योंकि ऐसे ही लोग स्क्वायर रूट देख के डर जाते हैं। डरो मत, बहुत ही सिंपल होता है, मैं ट्रिक्स बताऊंगा कि आपको स्क्वायर रूट से डर ही नहीं लगेगा, ठीक है। चलो थर्ड क्वेश्चन करते हैं। अब इसमें थर्ड क्वेश्चन में क्या दिया है देखो, टैन थीटा का वैल्यू दिया है वन एंड साइन थीटा और कॉस थीटा हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया टैन थीटा वन। हमको SOHCAHTOA से पता है टैन का वैल्यू होता है ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, इसलिए टैन थीटा के बाजू में लिख दिया ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। क्या आ जाएगा यहाँ पे, थीटा का ऑपोजिट कौन है, पी क्यू, एंड थीटा का बाजू वाला एडजेसेंट कौन है, क्यू आर। तो यहाँ पे लिख दिया P Q upon Q R. फिर टैन थीटा का वैल्यू मुझे P Q upon Q R आया, लेकिन क्वेश्चन में दिया है tan theta equal to one, तो मैं यहाँ पे बाजू में वन लिख सकता हूँ ना। अब यहाँ पे नया खेल शुरू होता है, यहाँ पे इक्वल टू वन लिखा तो जब ratio एंड प्रोपोर्शन यूज करने की बारी आएगी तो पी क्यू के सामने वन होगा, क्यू आर के सामने कुछ नहीं होगा। फर्स्ट दो क्वेश्चन में तो ये प्रॉब्लम नहीं आया था ना। तो यहाँ पे दिमाग लगाना है, वन को मैं वन अपॉन वन लिख सकता हूँ क्या? वन अपॉन वन क्या होता है, वन अपॉन वन वन ही होता है ना। तो अगर वन दिया है तो उसको मैं वन अपॉन वन लिख सकता हूँ। अब देखो पी क्यू के सामने क्या आया, वन, क्यू आर के सामने भी one. Ratio and proportion use करेंगे तो पी क्यू का वैल्यू क्या आएगा, वन के, एंड क्यू आर का वैल्यू भी वन के। तो लिख देते हैं, तो ये आ गया P Q one K and Q R भी वन के, क्योंकि दोनों के सामने वन वन है ना। फिर हम के लेते हैं ratio एंड प्रोपोर्शन के कॉन्सेप्ट से। अब मुझे पी क्यू पता है एंड क्यू आर पता है, दो साइड पता है, तो मैं पी आर फाइंड कर सकता हूँ ना पाइथागोरस थ्योरम से। चलो जल्दी से करो। तो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगाया, in triangle P Q R, P R square is equal to P Q square plus Q R square. Value substitute करो, पी क्यू के जगह पे वन के एंड क्यू आर के जगह पे वन के, क्या आ जाएगा, मुझे मिलेगा one K the whole square plus one K the whole square. One का स्क्वायर वन, के का स्क्वायर के स्क्वायर, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, वन स्क्वायर के स्क्वायर, और इसको भी लिख सकते हैं one square K square. One square कितना होता है, वन, तो ये हो जाएगा one K square plus one K square. One plus one कितना हो जाएगा, टू, तो ये मुझे मिलेगा टू के स्क्वायर, ठीक है। Therefore I can say P R square is equal to two K square. और अब अगर मुझे पी आर का वैल्यू फाइंड आउट करना है, देखो टू कोई परफेक्ट स्क्वायर तो है नहीं, मैं ये पूरे को ऐसे नहीं लिख सकता ना ब्रैकेट बना के होल स्क्वायर, क्योंकि टू का स्क्वायर रूट मुझे निकालना पड़ेगा। तो इससे अच्छा मैं दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लेता हूँ, ठीक है। दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेंगे तो क्या होगा, ये स्क्वायर और ये रूट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे ये रूट दोनों पे चला जाएगा। कैसे आएगा देखो, taking square root on both sides, ऐसे ले लिया दोनों का स्क्वायर रूट, ठीक है। यहाँ पे ये स्क्वायर और ये रूट कैंसिल हो जाएगा, तो मुझे क्या मिलेगा, देयरफॉर पी आर आ जाएगा यहाँ पे इक्वल टू, ये जो रूट है ये दोनों को मिलेगा, टू को भी और के स्क्वायर को भी, तो क्या आ जाएगा root two into root K square, ठीक है। अब फिर से देखो ये स्क्वायर और ये रूट कैंसिल हो जाएगा, रूट टू तो रूट टू ही रहेगा ना, तो मुझे क्या मिल जाएगा, therefore P R equal to, ये रूट टू ऐसे ही रहेगा और के स्क्वायर में ये स्क्वायर और रूट कैंसिल, तो मुझे मिल जाएगा के। तो मुझे क्या वैल्यू आ गया, मुझे पी आर का वैल्यू आ गया रूट टू के। पी क्यू और क्यू आर मुझे ऑलरेडी पता था, तीनों साइड्स मिल गए तो मेरा काम हो गया। ट्रायंगल में तीनों साइड्स पता है तो मैं कोई भी ratio फाइंड आउट कर सकता हूँ। ओके, तो ये वन के और वन के तो हमने पहले ही निकाल लिया था। यहाँ पे देखो P Q equal to one K, Q R equal to one K, फिर हमने निकाला P R equal to root two K, तो पी आर देखो ये रूट टू के हो गया। अब क्या पूछा है, साइन थीटा और कॉस थीटा, कौन सा मैजिक वर्ड यूज करेंगे? SOHCAHTOA यूज करके साइन थीटा और कॉस थीटा निकालो जल्दी से, वीडियो पॉज करके निकालो, फिर देखो मैंने कैसे निकाला है। तो यहाँ पे साइन थीटा क्या आ जाएगा, सो ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो ये लिख दिया opposite upon hypotenuse. Sine theta का ऑपोजिट है पी क्यू एंड हाइपोटेन्यूज है पी आर, तो यहाँ पे लिख दिया equal to P Q upon P R. P Q का वैल्यू क्या है, पी क्यू का वैल्यू है वन के एंड पी आर का वैल्यू क्या है देखो रूट टू के, तो यहाँ पे आ जाएगा one K upon root two K. फिर से देखो के और के कट, क्या बचा, equal to one upon root two, यही दोनों बचा ना, वन अपॉन रूट टू, तो वो लिख लिया यहाँ पे। कॉस थीटा का वैल्यू देखो का SOHCAHTOA में cos is adjacent upon hypotenuse, तो एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज लिख दिया। थीटा के लिए एडजेसेंट कौन है, ये बाजू वाला क्यू आर, और हाइपोटेन्यूज कौन है, पी आर, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दिया equal to Q R upon P R. Q R का वैल्यू क्या है, क्यू आर का वैल्यू है वन के एंड पी आर का वैल्यू है रूट टू के, तो ये मिल गया one K upon root two K. अब के और के कट और वैल्यू क्या आ गया, क्या बचा, वन अपॉन रूट टू, तो यहाँ पे आ गया वन अपॉन रूट टू। दोनों का value one upon root two. Sir ये तो कुछ गलत है। क्यों गलत है? मैंने Trigonometry अब तक सिखाया, उसमें मैंने बोला क्या साइन थीटा और कॉस थीटा कभी इक्वल नहीं आ सकते। बहुत ज्यादा दिमाग लगा के ऐसे मत सोचना अरे सर ये तो हो नहीं सकता और ये आंसर चेंज कर देते हैं। हमने सब स्टेप वाइज सॉल्व किया और हमको ये आंसर आया तो पॉसिबल है, ठीक है। तो साइन थीटा और कॉस थीटा का वैल्यू लिख दो, यही पूछा था साइन थीटा कॉस थीटा, और ये दोनों वैल्यू हमने निकाल लिया। यहाँ पे स्क्वायर रूट वाला था इसलिए कैलकुलेशन कुछ लोगों को ट्रिकी लगा होगा, लेकिन ऐसे तो काफी सिंपल वे मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। तो ये दूसरी बार जो फिगर बनाया वो इरेज कर देते हैं, SOHCAHTOA लिखा है वो भी इरेज कर देते हैं। तो ये आ गया पूरा सोल्यूशन। एक बार वीडियो पॉज करके अच्छे से देख लो। आगे बढ़ते हैं, थर्ड क्वेश्चन भी हो गया, अब फोर्थ करते हैं। तो ये थर्ड क्वेश्चन हो गया। अब बच्चों फोर्थ में देखो साइन थीटा हाफ दिया हुआ है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में भी साइन थीटा दिया हुआ था तो हमने क्वेश्चन सॉल्व किया है। अब ये फोर्थ वाला मैं बहुत ही क्विकली आपको एक्सप्लेन करूंगा क्योंकि हमने सेकंड में ऑलरेडी ये टाइप का क्वेश्चन कर लिया, ठीक है। अच्छे से ध्यान दो।
तो फोर्थ क्वेश्चन में साइन थीटा हाफ दिया है, ठीक है, हमने ट्रायंगल ले लिया, कॉस थीटा और टैन थीटा पूछा है। ये निकालने के लिए मुझे बाकी दो साइड्स लगेंगे, तो हम लोग क्या लिखते हैं, साइन थीटा को हम लोग SOHCAHTOA से लिख देते हैं, opposite upon hypotenuse. Sine theta का ऑपोजिट है पी क्यू एंड हाइपोटेन्यूज है पी आर, ठीक है, एंड साइन थीटा का वैल्यू क्वेश्चन में हाफ दिया है तो साइन थीटा के सामने यहाँ पे हाफ लिख दिया। लेकिन इसका मतलब क्या हुआ, पी क्यू के सामने वन आया एंड पी आर के सामने टू आया, तो मैं P Q equal to one and P R equal to two लिख दूं क्या? नहीं लिख सकता। क्या लिखना पड़ेगा, P Q equal to one K and P R equal to two K, क्योंकि पी आर के सामने टू है। ratio एंड प्रोपोर्शन याद है। अब इस पे पाइथागोरस लगाओ जल्दी से, तो यहाँ पे पाइथागोरस लगा दिया, P R square is equal to P Q square plus Q R square. P Q का वैल्यू है वन के एंड पी आर का वैल्यू है टू के, सब्सटीट्यूट कर दिया। अब इसको सॉल्व करते हैं तो पाइथागोरस के लास्ट स्टेप पे देखते हैं क्या आता है। तो यहाँ पे वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दिया, ठीक है, पूरा कैलकुलेट किया नीचे, four K square equal to one K square plus Q R square आया। ये वन के स्क्वायर को उस तरफ शिफ्ट करेंगे तो यहाँ पे प्लस है, इधर जाके माइनस हो जाएगा। Four K square minus one K square आ जाएगा थ्री के स्क्वायर। फिर ये मुझे क्यू आर का वैल्यू फाइंड करना है, इसलिए मुझे दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा। इसके पहले के क्वेश्चन में भी हमने किया था, ये दोनों तरफ स्क्वायर रूट लिया, स्क्वायर और रूट कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्यू आर स्क्वायर बन जाएगा क्यू आर। और यहाँ पे देखो थ्री का square root square root of three ही होता है, इसका और कोई वैल्यू नहीं है, तो इसको हमने स्क्वायर रूट ऑफ थ्री लिख दिया। और के स्क्वायर का क्या होगा, ये स्क्वायर और रूट कैंसिल हो जाएगा और के बचेगा, तो सिर्फ के बचा। तो मुझे क्यू आर का वैल्यू क्या आ गया, रूट थ्री के, तो मैंने क्यू आर का वैल्यू यहाँ पे लिख दिया रूट थ्री के, ठीक है। याद रखना के रूट के बाहर है, के रूट के अंदर नहीं है यहाँ पे, ये जो आंसर आया उसमें। अब हम लोगों को क्यू आर मिल गया, हमारे पास पी क्यू और पी आर ऑलरेडी था, तो ट्रायंगल के सारे साइड्स हैं, तो जो बाकी बचे हुए ratios है वो तो मैं इजीली निकाल सकता हूँ। कौन सा मैजिक वर्ड यूज करके, SOHCAHTOA, ठीक है। तो ये वाले ट्रायंगल में मैं तीनों वैल्यूज लिखूंगा और कॉस थीटा और टैन थीटा निकाल लूंगा। तो यहाँ पे मैंने कॉस थीटा और टैन थीटा का वैल्यू पूछा था, ठीक है। तो ये देखो वन के दिया हुआ था, ये टू के दिया हुआ था, फिर ये रूट थ्री के हमने निकाल लिया, तीनों साइड्स हैं हमारे पास, ठीक है। कॉस थीटा क्या होता है, SOHCAHTOA, का सी ए एच मतलब cos theta is adjacent upon hypotenuse. SOHCAHTOA याद है ना, एडजेसेंट क्या है थीटा के लिए, ये वाला देखो मैंने ए लिखा है एडजेसेंट के लिए रूट थ्री के, फिर हाइपोटेन्यूज क्या है, हाइपोटेन्यूज है टू के, तो root three K upon two K आया, के के कैंसिल, वैल्यू आ गया root three by two. Tan theta is SOHCAHTOA, तोआ में देखो tan is opposite upon adjacent, तो यहाँ पे ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट लिख लिया, थीटा के लिए ऑपोजिट है ये, एडजेसेंट है ये, वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया, के के कैंसिल किया, वन अपॉन रूट थ्री आ गया। तो मेरे पास कॉस थीटा और टैन थीटा दोनों वैल्यू आ गया, ठीक है। साइन थीटा दिया हुआ था सिर्फ, आया समझ में? एक बार पूरा सोल्यूशन अच्छे से देख लो, बहुत ज्यादा सिंपल है, सारे स्टेप्स हमने प्रीवियस क्वेश्चंस में किए हुए हैं। सो का तो अपना मैजिक वर्ड है, ठीक है। ये जो दूसरी बार फिगर बनाया आपके रेफरेंस के लिए बनाया, क्योंकि आपको फिगर नहीं दिख रहा था ना जब मैं एक्सप्लेन कर रहा था, ये फिगर मैं डिलीट कर रहा हूँ। एक बार पूरा सोल्यूशन देख लो वीडियो पॉज करके।
नेक्स्ट करते हैं। तो हमने फर्स्ट फोर क्वेश्चंस कर लिए, ठीक है। अब ये फिफ्थ वाले में उसने कॉस थीटा का वैल्यू दिया, देखो ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करें, ये वाला कॉस थीटा का वैल्यू दिया है, sine theta and tan theta find करना है। ये अलग क्वेश्चन है, ठीक है, सब अलग अलग क्वेश्चन है। तो हमने चार अलग क्वेश्चंस कर लिए। अब कॉस थीटा से साइन थीटा टैन थीटा हमने ऑलरेडी फाइंड कर लिया है, देखो फर्स्ट क्वेश्चन में कॉस थीटा से साइन थीटा टैन थीटा। तो आप फर्स्ट क्वेश्चन रेफर करो और फिफ्थ वाला क्वेश्चन खुद से सॉल्व करो, ठीक है। फिर मैं जो सोल्यूशन दे रहा हूँ उससे कंपेयर करो आपका सही है कि नहीं। तो फिफ्थ वाला मैं पूरा सोल्यूशन आपको दे रहा हूँ, वीडियो पॉज करो, खुद से सॉल्व करो। वीडियो पॉज किए बिना, खुद से सॉल्व किए बिना मत देखना, ठीक है। जिन लोगों ने कर लिया है अब देख लो सोल्यूशन। सेम जैसा फर्स्ट क्वेश्चन था वैसे ही कॉस थीटा लिया, ratio एंड प्रोपोर्शन से वैल्यू निकाला, वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया पाइथागोरस थ्योरम में। यहाँ पे ये एक जो स्टेप है ना वो देख लो, रूट थ्री के द होल स्क्वायर आएगा ना पी आर स्क्वायर के जगह पे। कुछ लोग इसको ब्रैकेट स्क्वायर बोलते हैं, ठीक है, पूरे ब्रैकेट का स्क्वायर। तो यहाँ पे जब मैं स्क्वायर करूंगा तो रूट थ्री को भी स्क्वायर मिलेगा एंड के को भी स्क्वायर मिलेगा। तो मैंने दोनों का अलग अलग स्क्वायर लिख लिया। ये तो सिंपल है, यहाँ पे वन स्क्वायर के स्क्वायर। अब दोनों का अलग स्क्वायर लिया तो ये रूट और ये स्क्वायर कट जाएगा ना, ये छतरी के साथ स्क्वायर कट जाएगा, क्या बचेगा, सिर्फ थ्री, ठीक है, के स्क्वायर ऐसे ही रहेगा। फिर वन के स्क्वायर को यहाँ लेके आए, सॉल्व किया, टू के स्क्वायर आया। फिर इसको सॉल्व करने के लिए पी क्यू स्क्वायर को पी क्यू बनाने के लिए दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लेंगे, हर प्रॉब्लम में लिया था हमने। अब टू के स्क्वायर का स्क्वायर रूट लेंगे, फिर से ये छतरी दोनों को मिलेगा, तो टू को भी मिला और के स्क्वायर को भी मिला। जब के स्क्वायर को दूंगा तब ये स्क्वायर और ये कट जाएगा, तो क्या बचेगा, ये रूट टू तो ऐसे का ऐसा नीचे आया, यहाँ पे सिर्फ के बचेगा, ठीक है। तो पी क्यू का वैल्यू मिल गया, क्यू आर का वैल्यू था, पी आर का वैल्यू था, पी क्यू मिल गया, तीनों वैल्यूज मिल गए। जो भी ratio पूछेगा हम निकाल सकते हैं। फिर SOHCAHTOA यूज करके हमने साइन थीटा और टैन थीटा का वैल्यू निकाल लिया, ठीक है। ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके अच्छे से एक बार देख लो कैसा किया है। ये अगर आपको नहीं समझता, यहाँ पे रूट टू अपॉन वन आ रहा है, कुछ भी अपॉन वन होगा तो हम लोग उसको बिना वन के लिख सकते हैं ना, इसलिए मैंने रूट टू अपॉन वन को रूट टू लिख लिया। तो टैन थीटा का वैल्यू मुझे आ गया रूट टू, जो मैंने यहाँ पे लिख दिया। वीडियो पॉज करो, अच्छे से कंफर्म करो कि आपने कहीं पे मिस्टेक किया है कि नहीं। यहाँ कैलकुलेशन मिस्टेक होने का चांस है, इसलिए वो एक बार वेरीफाई कर लेना, ठीक है। तो हमने sine theta and tan theta देखो फाइंड कर लिया और यहाँ पे हम लोग भर देंगे, तो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। नेक्स्ट करते हैं, तो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया, ठीक है। अब हम करेंगे सिक्स्थ। सिक्स्थ में क्या दिया है देखो, ब्लैंक्स कहाँ पे है, साइन थीटा और कॉस थीटा के यहाँ पे। वैल्यू किसका दिया है, टैन थीटा का यहाँ पे वैल्यू दिया हुआ है, देखो, ठीक है, ये वैल्यू दिया हुआ है। टैन थीटा का वैल्यू देखो, ये वाले थर्ड क्वेश्चन में भी दिया हुआ था और हमने साइन थीटा और कॉस थीटा निकाला था। सिक्स्थ क्वेश्चन सेम वे में करना है, डिफरेंस इतना है कि नंबर थोड़ा बड़ा है तो कैलकुलेशन थोड़ा बड़ा आएगा, बट सिंपल नंबर है ट्वेंटी वन और ट्वेंटी, तो हो जाएगा, ठीक है। तो सिक्स्थ क्वेश्चन आपको खुद से करना है, फिर भी मैं आपको सोल्यूशन दिखा रहा हूं, आपको वेरीफाई करना है कि आपका राइट है कि नहीं। तो वीडियो पॉज कर लो, सिक्स्थ वाला खुद से ट्राई करो। बच्चों Trigonometry खुद से प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो इससे डर लगेगा।
अभी आपने पहले पांच सम में देखा कि Trigonometry बहुत सिंपल है, इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन प्रैक्टिस के बिना आप Trigonometry नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसमें कैलकुलेशंस है, अलग-अलग स्टेप्स हैं, कहीं पे भी एक छोटा सा मिस्टेक हुआ तो पूरी जो मेहनत करी थी वो पानी में चली जाएगी। ठीक है, सिक्स्थ वाला क्वेश्चन खुद से सॉल्व करो, वीडियो पॉज कर दो। तो सिक्स्थ क्वेश्चन ऐसे आ जाएगा, सेम टू सेम इसका क्वेश्चन मैंने पहले किया हुआ है, सिर्फ वैल्यू चेंज हो गया है tan थीटा का 21/20। तो जब मैं पी क्यू और क्यू आर में सब्स्टिट्यूट करूंगा तो 21 स्क्वायर 20 स्क्वायर आ जाएगा 441 और 20 स्क्वायर आ जाएगा 400। ऐड करूंगा तो आ जाएगा 841। फिर दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेंगे तो पी आर स्क्वायर में देखो ये स्क्वायर और ये कट होके सिर्फ पी आर बच जाएगा, और ये स्क्वायर रूट के अंदर देखो क्या खेल हो रहा है, 841 बन जाएगा 29 का स्क्वायर, बिकॉज 29 का स्क्वायर 841 है, और ये के स्क्वायर ऐसे ही रहेगा। फिर ये स्क्वायर रूट दोनों को मिलेगा, दोनों को दे दिया। फिर 29 स्क्वायर के साथ रूट आया तो ये स्क्वायर और ये छतरी कैंसिल, तो बचा 29। फिर ये स्क्वायर और ये छतरी कैंसिल, तो बचा के। तो पी आर का वैल्यू आ गया 29 के। पी क्यू ऑलरेडी हमने निकाला था, क्यू आर भी हमने निकाल लिया था, तीनों साइड मिल गया। फिर मैं कोई भी ratio निकाल सकता हूँ। ठीक है, तो ये साइन थीटा और कॉस थीटा मैंने SOHCAHTOA मैजिक वर्ड यूज करके ये ratio निकाला, वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया, कट किया और मुझे साइन थीटा और कॉस थीटा का वैल्यू आ गया। सिंपल है। वीडियो पॉज कर लो, अच्छे से देखो कहाँ पे मिस्टेक हुआ है। I am sure आपको राइट ही आया होगा, लेकिन अगर गलत आया है तो देख लो कहाँ पे मिस्टेक है। यहाँ पे जो ये स्टेप है ना, ये काफी लोग अलग-अलग तरीके से सिखाएंगे। कुछ लोग सीधा स्क्वायर रूट ऑफ 841 29 लिख देंगे, गलत नहीं है, ये आपको समझ में आया इसलिए मैंने बताया कि होता कैसे। डायरेक्टली इसके बाद ये वाला स्टेप लिखा तो भी चलेगा। ठीक है, नेक्स्ट करते हैं। तो हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन भी हो गया। ठीक है, अब सेवेंथ क्वेश्चन में देखो यहाँ पे tan थीटा दिया है और sine theta cos theta find करना है। सेम देखो सिक्स्थ क्वेश्चन में भी tan थीटा दिया था and sine theta cos theta find करना था। खुद से सॉल्व कर लेंगे। तो सेवेंथ सम मैं आपको होमवर्क दे दूं या वीडियो पॉज करके आपको सॉल्व करना है फिर वेरीफाई करना है? चलो वीडियो पॉज करके देख लो, मैं सॉल्व करके दिखाऊंगा लेकिन सिर्फ वेरीफाई करेंगे। ठीक है, चलो वीडियो पॉज करके खुद से सॉल्व करो। तो ये आ जाएगा, ये अच्छे से देख लो कैसे किया हुआ है वीडियो पॉज करके, अपना मिस्टेक देख लो कहाँ पे है, नहीं है मिस्टेक तो बहुत अच्छे, वेरी गुड, खुद से सॉल्व किया है, you should be proud of yourself. Okay, तो मैंने देखो लास्ट में साइन थीटा कॉस थीटा निकाल लिया जैसे क्वेश्चन नंबर 6 में निकाला था। ठीक है, नेक्स्ट करते हैं हम। तो सेवेंथ क्वेश्चन भी वैल्यू डाल दिया मैंने। अब बचा एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन में देखो साइन थीटा का वैल्यू दिया है 3/5, साइन थीटा के यहाँ पे देखो, और पूछा है cos theta and tan theta. Sine theta वाला हमने कौन सा क्वेश्चन किया था, सेकेंड वन, देखो यहाँ पे 11/61 और उसके दो वैल्यूज फाइंड किए थे। फोर्थ में भी साइन थीटा दिया था और कॉस थीटा tan थीटा हमने फाइंड किया था, इसमें भी सेम है। तो ये फिर से आपको खुद से ही करना है।
आप सोच रहे होंगे मैं सारे क्वेश्चंस आपको खुद से ही करने बोल रहा हूँ बच्चों, क्योंकि सारे क्वेश्चंस बहुत सिमिलर है, सिर्फ कैलकुलेशंस चेंज हो रहे हैं। मैं आपको स्पून फीड करूंगा ना कि सारे क्वेश्चन सॉल्व कर करके दिखाऊं तो आप लोग खुद से प्रैक्टिस नहीं करेंगे, खुद से प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो Trigonometry आपको हमेशा डिफिकल्ट लगेगा। अगर क्वेश्चन डिफरेंट है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट कैलकुलेशंस है, तो मैं सॉल्व करके आपको ज़रूर बताऊंगा। लेकिन एट्थ क्वेश्चन आपको फिर से खुद से ही करना है क्योंकि बहुत ही सिंपल दिख रहा है। Three upon five value substitute करना है बस, बाकी मेथड पूरा सेम है। ठीक है, तो कॉस थीटा tan थीटा जल्दी से निकालो और मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। आपने कमेंट सेक्शन में नहीं बताया उसका मतलब आपने सॉल्व ही नहीं किया। ठीक है, अगर सॉल्व नहीं कर रहे हैं तो आपको Trigonometry डिफिकल्ट ही लगेगा। ओके, चलो अच्छे बच्चे बनो और ये सॉल्व करके मुझे बताओ। तो अब हम करते हैं नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन में देखो tan थीटा दिया हुआ है। tan थीटा वाले हमने देखो एक दो तीन प्रॉब्लम सॉल्व किए, ये चौथा प्रॉब्लम है। मेथड सेम होने वाला है। ये क्वेश्चन मैं इसलिए करा रहा हूं क्योंकि इसमें ये टू रूट टू बहुत डरावना दिखता है। एक तो रूट, ऊपर से फ्रैक्शन, आधे लोग तो क्वेश्चन देख के ही छोड़ देंगे, लेकिन जब मैं सॉल्व कराऊंगा ना तब आपको देखकर समझ में आएगा कि इससे डरने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ये तो बाकी क्वेश्चन से भी सिंपल है। ठीक है, तो नाइन्थ क्वेश्चन करते हैं। हमने ऑलरेडी तीन क्वेश्चन सेम टाइप के किए हैं, ये भी कर रहे हैं। तो नाइन्थ क्वेश्चन में tan थीटा दिया है one upon two root two, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया tan theta equal to one upon two root two. ठीक है, तो tan थीटा क्या होता है? सो का तोआ, सो का तोआ में tan थीटा इज तोआ, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। ऑपोजिट क्या है देखो, पी क्यू, एडजेसेंट है क्यू आर, बाजू वाला ना थीटा के, एंड tan थीटा का वैल्यू क्वेश्चन में भी दिया है one upon two root two. तो यहाँ पे tan थीटा के साथ इक्वल टू मैंने one upon two root two कर दिया। अब ratio एंड प्रोपोर्शन देखो, पी क्यू के सामने वन, क्यू आर के सामने टू रूट टू, तो मैं पी क्यू क्या बोल सकता हूँ? पी क्यू बोल सकता हूँ वन है ना पी क्यू के सामने, तो वन के, एंड क्यू आर के सामने टू रूट टू है तो टू रूट टू के। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है अपना? हर क्वेश्चन में हमने ऐसे ही किया है ना, हम ये सब क्यों कर रहे हैं? क्वेश्चन में tan थीटा दिया है और मुझे साइन थीटा कॉस थीटा निकालना है। tan थीटा दिया है उससे मुझे दो साइड्स मिल रही हैं, तो इसलिए मैंने ratio लिख के दो साइड्स निकाल ली। फिर पाइथागोरस लगा के मैं तीसरी साइड निकालूंगा, फिर मेरे पास तीनों साइड आ गई, तो साइन थीटा कॉस थीटा तो इजीली कैलकुलेट हो जाएगा। कैसे? मैजिक वर्ड SOHCAHTOA. अब इसमें पाइथागोरस लगाओ जल्दी से, तो पाइथागोरस से मुझे ये मिलेगा P R square is equal to P Q square plus Q R square. ठीक है, ये तो स्टैंडर्ड थ्योरम है, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो। पी क्यू के जगह पे वन के एंड क्यू आर के जगह पे टू रूट टू के, तो क्या आ जाएगा मुझे? मुझे मिलेगा पी क्यू के जगह पे वन के प्लस क्यू आर के जगह पे two root two के द होल स्क्वायर. देखो यहाँ पे क्यू आर के जगह पे ये वैल्यू डाला है, क्यों? क्योंकि क्यू आर का वैल्यू यही आया था, के मत भूल जाना। क्या मिलेगा?
ये हो जाएगा वन स्क्वायर के स्क्वायर। याद है ना, स्क्वायर जब ऊपर होगा तो दोनों को मिलेगा, इसलिए मैं दोनों को अलग सॉल्व करके बताता हूँ। कुछ लोग ये स्टेप नहीं बताएंगे, नहीं बताएंगे तो चलेगा, लेकिन बताओगे तो आपका मिस्टेक्स होने का चांसेस कम हो जाता है। ठीक है, दो तीन स्टेप से आपका क्वेश्चन ज़्यादा बड़ा लंबा नहीं होता। ठीक है, अच्छे से देखेंगे तो ये आपको आगे हेल्प ही करेगा। चलो अब ये सॉल्व करते हैं। इसमें देखो हमें काम आएगा ये प्लस, जब ये स्क्वायर अंदर जाएगा तो ये तीन चीजें हैं यहाँ पे, टू रूट टू के, तीनों को मिलेगा, टू फिर रूट टू के लिए भी एंड के के लिए भी। देखो बच्चों इसके अंदर दस टर्म्स होते हैं ना, तो दसों नंबर को स्क्वायर मिलेगा, सबको देना पड़ता है। आप ऐसे नहीं बोल सकते अरे यार ये रूट टू मुझे पसंद नहीं है, इसको स्क्वायर नहीं दूंगा तो चलेगा क्या? नहीं नहीं, ऐसे नहीं चलता। अगर रूट टू को स्क्वायर नहीं देंगे तो रोएगा ना, मुझे क्यों नहीं दिया, बाकी सबको दिया मुझे क्यों नहीं दिया। ठीक है, तो सबको देना पड़ेगा। तो टू को भी दिया, रूट टू को भी दिया, के को भी दिया। अब इसको सॉल्व करते हैं, क्या आएगा, वन स्क्वायर बन जाएगा वन और ये के स्क्वायर ऐसे ही हो जाएगा, प्लस ये टू स्क्वायर क्या आ जाएगा, टू का स्क्वायर होता है टू टू ज़ार फोर। फिर ये रूट टू का स्क्वायर जब कैलकुलेट करेंगे तो ये छतरी के साथ स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे टू बचेगा। बहुत बुद्धिशाली लोग क्या करेंगे, सीधा यहाँ पे टू लिख देंगे तो फोर्टी टू दिखेगा। ये फोर्टी टू नहीं है बच्चों, ये वाला जो है ना ये मल्टीप्लाई हो रहा है ना दोनों एक दूसरे से, तो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन है, भूलना मत। तो यहाँ पे टू डायरेक्टली मत लिखना, यहाँ पे ऐसे मल्टीप्लाई टू, ठीक है। ये जो रूट टू का स्क्वायर होके टू आया है और ये फोर है, फोर और टू मल्टीप्लाई हो रहे हैं एक दूसरे से। फिर ये के स्क्वायर तो मुझे ऐसे का ऐसा मिल जाएगा। ओके, अब आगे क्या आएगा, ये one k square plus four two ज़ार एट हो जाएगा, एट के स्क्वायर, तो मुझे मिलेगा eight k square. One k square plus eight k square मुझे मिल जाएगा नाइन के स्क्वायर। मतलब पी आर स्क्वायर का वैल्यू आया नाइन के स्क्वायर। तो पी आर स्क्वायर का वैल्यू आ गया नाइन के स्क्वायर। अगर मुझे पी आर का वैल्यू निकालना है तो दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा। ठीक है, लो दोनों तरफ स्क्वायर रूट, ऐसे आ जाएगा। दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लिया तो छतरी बन जाएगी दोनों के ऊपर। अब पी आर स्क्वायर के ऊपर जब छतरी आएगी तो स्क्वायर और छतरी कैंसिल, क्या बचेगा, पी आर। तो मुझे यहाँ मिलेगा देयरफॉर पी आर। यहाँ पे क्या आएगा, ये छतरी नाइन को भी देनी पड़ेगी और ये छतरी के स्क्वायर को भी देनी पड़ेगी, दोनों पे बारिश हो रही है ना, तो नाइन एंड के स्क्वायर। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा, therefore P R is equal to what is square root of nine, nine का स्क्वायर रूट है थ्री। ठीक है, और एक एक्स्ट्रा स्टेप लिखना है तो नाइन को हम लोग थ्री स्क्वायर लिखेंगे। ठीक है, फिर थ्री स्क्वायर के साथ छतरी कैंसिल करेंगे, कर सकते हो वैसे भी। फिर ये के स्क्वायर के लिए स्क्वायर और छतरी कैंसिल, क्या बचा सिर्फ के। तो मुझे मिल गया पी आर का वैल्यू। पी आर का वैल्यू क्या है, थ्री के।
तो आपके पास PQ का वैल्यू आ गया, QR का वैल्यू आ गया एंड PR का वैल्यू आ गया, तीनों साइड के वैल्यू आ गए। SOHCAHTOA यूज करके जो बाकी दो ratios पूछे हैं, कौन सा पूछा है, sine theta and cos theta, आप इजीली निकाल सकते हैं। ठीक है, जल्दी से निकालो। तो हमने sine theta and cos theta SOHCAHTOA formula use करके सॉल्व कर दिया। यहाँ पे देखो वन के अपॉन थ्री के आ रहा है, के के कैंसिल, वन अपॉन थ्री। ये जो वन के अपॉन थ्री के देखो ये वैल्यूज मैंने ऑलरेडी निकाल ली थी यहाँ पे तीनों साइड्स की, सिर्फ सब्सटीट्यूशन किया। यहाँ पे टू रूट टू के अपॉन थ्री के था, के के कैंसिल, क्या बचा two root two upon three, यहाँ पे आंसर लिख दिया। तो मुझे tan थीटा दिया था, उससे मैंने sine theta and cos theta निकाल दिया। कैसे निकाला, पहले tan थीटा का SOHCAHTOA यूज करके प्रोपोर्शन निकाला, फिर प्रोपोर्शन का प्रॉपर्टी यूज करके PQ और QR का वैल्यू निकाला। ठीक है, दो साइड्स मिल गए। नेक्स्ट स्टेप तीसरा साइड निकालना है। कैसे निकालेंगे, टाइम पास करके तो नहीं निकलेगा, पाइथागोरस थ्योरम लगाना पड़ेगा। पाइथागोरस थ्योरम लगा के तीसरा साइड निकाला, तीनों साइड मिल गए, फिर SOHCAHTOA यूज करके मैं कोई भी ratio कैलकुलेट कर सकता हूं। ओके, Video पॉज करके एक बार देख लो, आया समझ में? तो हमारा नाइन्थ क्वेश्चन भी खत्म हो गया। तो बच्चों ये वीडियो ऑलरेडी काफी लंबा हो गया है, तो Practice Set 8.2 का पार्ट 1 हम यहीं पे खत्म करते हैं। ठीक है, इसमें हमने फर्स्ट क्वेश्चन में 9 क्वेश्चंस थे, पूरा table भरना था, हमने पूरा table भर दिया। हमने क्या यूज किया था, अपना मैजिक वर्ड SOHCAHTOA, ratio and proportion and Pythagoras theorem, वो यूज करके हमने ये पूरा table भर दिया है। आपको हर एक सम अच्छे से देखना है ताकि और कोई भी प्रॉब्लम आपको आए तो आप इजीली सॉल्व कर पाए। ओके, आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी Trigonometry से न डरें। Trigonometry सबसे सिंपल टॉपिक है, सबसे ज़्यादा स्कोरिंग टॉपिक है और ये टॉपिक आपको आगे भी बहुत काम आने वाला है। टेंथ में भी इसके ऊपर एक पूरा चैप्टर है, ठीक है। और ज़्यादातर लोग ये टॉपिक ऑप्शन में छोड़ देते हैं। इट इज़ अ पिटी, बहुत ही ज़्यादा ईजी टॉपिक है ये। ओके, तो अच्छे से प्रैक्टिस करो। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मुझे पूछो। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो यार, घंटी पे भी क्लिक कर दो ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशंस आते रहें और आप कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर्स मिस ना करें। 8.2 का जो बाकी क्वेश्चंस बचा हुआ है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको सॉल्व कराऊंगा। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपकी कोई सजेशंस है, कोई सुझाव है तो मैं ज़रूर कोशिश करूंगा कि मैं इंप्लीमेंट कर दूं। Thank you so much for watching this video.